नमस्कार, नौरात्री की शुप काम नाई, नौ दिन के नौ रण की सिरीज में आपका सौगते, आज नौरात्री का चटा दिन है, आज का रण है यलो, आज हम वड़ाने वाले हैं मसाला मिल्क, पहले हम मसाला रेडी करेंगे, मसाला रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पे 20 ब और मैंने छे इलाइची ली है, और केसर, अब उन पहले इन्हें थोड़ा-थोड़ा करके सेखेंगे, पहले हम काजी सेखेंगे, हमें ज्यादा नहीं सेखने हैं, थोड़ा-थोड़ा ही सेखना है, बस इस तरह से हमें थोड़ा ही सेखना है, अब हम बादान दाने होगे, थोड़ी-थोड़ी सुगन दाने तक हमें सेखना है, अब हम पिस्ता सेखेंगे, शोप को हमें फिप पैन में डालके तुरंट निकालना है, ज्यादा नहीं सेखना है इसे, अब हम ग्यास बद करेंगे, और इलाइची और सुट पाउडर, बस इसे ही थोड़ा सेखेंगे, गरम पैन पे ही हमें इलाइची और सुट पाउडर सेखनी है, बस, अब हम यह भी निकाल देंगे, अब हम इने मिल्सी में पिसेंगे, केसर के साथ पिसेंगे, केसर भी डालेंगे, अब हम मिल्सी में इसे बन चलू बन चलू करेंगे, डारेक नहीं पिसेंगे, अगर हम डारेक ज्यादा पिसेंगे, तो इन काजू और बादाम का ओईल बाहर निकला जाएगा, इसलिए हमें बन चलू बन चलू करना है, देखे हमारा मसाला रेडी हुआ है, अब हम मिल्क रेडी करेंगे, हम दो ग्लास दूद गरम करेंगे, अब हम शुगर डालेंगे, मैंने यहाँ स्टोन शुगर ली है, शुगर को दूद में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, अब हम वन टेबल स्पून यह जो हमने मसाला रेडी किया है वो डालेंगे, अच्छे से मिक्स कीजे, दूद को अच्छी तरह से उबलने दिजे, ताकि केसर अपना रंग छोड़े, अब हम ग्यास बंद करेंगे, हमारा मसाला दूद रेडी हुआ है, अब हम इसमें केसर डालेंगे, और सर्व करेंगे, यह मिलका को कैसा लगा, मुझे कमेंट बाक्स में निकर ज़रूर बताएगा, और लाइक सब्सक्राब करना ना भूले,